Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. देखो, हाल ही में यूएसए ने क्लेम किया है, ये बाय the way ये टॉपिक आज के समय internationally in the field of defence बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है, चाहे russia का मीडिया हो, यूएस मीडिया, इंडियन मीडिया, कि यूएस यहाँ पर क्लेम कर रहा है कि युद्ध अभ्यास में इन्होंने S four hundred missile defence system को डिस्ट्रॉय कर दिया और अब इनको ये पता है कि s-400 का तोड़ क्या है। यहाँ पे आप देखोगे ये आर्टिकल है स्पुतनिक का। स्पुतनिक क्या है? रशियन गवर्नमेंट का खुद का news outlet, it is owned by Russian government. आप अगर इसके बारे में पढ़ोगे विकिपीडिया पे और जगह, तो वहाँ पे काफ़ी बार इसको प्रोपेगेंडा भी कहते हैं। कम शब्दों में जिस तरीके से चाइना का ग्लोबल टाइम्स है, वैसे आप कह सकते हैं russia का स्पुतनिक है, मगर ये अनाप शनाप आर्टिकल पब्लिश करते नहीं है, टू द पॉइंट बात करते हैं। ना यहाँ पे आप देखोगे ये इनका खुद का आर्टिकल है कि यूएस मिलिट्री ने प्रैक्टिस करी है bombing of S four hundred batteries in controversial African Lion war games in Morocco. एक और आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे यूएसए का, S four hundred S A Ms knocked out in simulated strikes during big army led exercise in Africa. ये एक और आर्टिकल है नवभारत टाइम्स का india में कि अमेरिका ने रूस के S four hundred missile defence system को तबाह करने का अभ्यास किया है। ना आपके माइंड में बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आएगा कि ऑल राइट, सो यूएसए अगर ये दावा कर रहा है, क्या हम विश्वास कर सकते हैं कि यूएस ने जेन्युइनली ऐसा किया है? और दूसरी बात, अगर ऐसा किया है तो क्या इसका बहुत ही नेगेटिव इम्पैक्ट होगा भारत पे? तो इसका सिंपल आंसर है हाँ। अगर यूएस ने डेफिनेटली ये किया है तो ये एक बहुत ज़्यादा ख़राब न्यूज़ है भारत के लिए। मगर मैं आपको ये बता दूं कि यूएस का यहाँ पे टारगेट india था नहीं, इनका मेन टारगेट था यहाँ पे russia और चाइना। ये russia और चाइना को ये मैसेज सेंड करना चाहते हैं कि जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम आपके पूरे एयर डिफेंस सिस्टम का क्राउन जूल है, उसको हम आसानी से डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, और ये हमने एक इंटरनेशनल वॉर गेम में करके दिखाया है। Now first of all S four hundred, ये आप सबको पता होगा, ये है एक एंटी एयरक्राफ्ट वेपन सिस्टम। इसको काफ़ी बार कहा गया है दुनिया का सर्वश्रेष्ठ air defence system. The Economist, उसके अलावा Stockholm International Peace Research Institute, उन कंट्रीज़ की मैगजीन और इंस्टीट्यूशंस जिनके रिलेशंस काफ़ी ख़राब है russia के साथ, उन्होंने भी यहाँ पर यह बात मानी है कि S four hundred is the best out there. आप इसी बात से समझ लो कि टर्की एक नेटो मेंबर है, india एक क्वाड का मेंबर है, मगर फिर भी दोनों देशों ने American air defence system purchase नहीं किए, दोनों ने ऑप्ट किया s-400 के लिए। और जो india की डील है s-400 की, ये है चालीस हजार करोड़ की डील। और हो सकता है कि इस डील की वजह से अमेरिका इन द फ्यूचर भारत पे सैंक्शंस भी लगाए। जी हाँ, वो इशू भी अभी खत्म नहीं हुआ। ना अब बात करते हैं वॉर गेम्स की जो हाल ही में हुई थी। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं अफ्रीकन लॉयन की। आपको पता होगा अमेरिका दुनिया भर में बहुत से वॉर गेम्स करता है, युद्ध अभ्यास करता है। भारत में आपको पता है टाइगर ट्रायम्फ है, उसके अलावा युद्ध अभ्यास है। और भारत के अलावा ये लोग युद्ध अभ्यास करते हैं साउथ कोरिया के साथ, जापान के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ। उसी तरीके से अफ्रीका में, नॉर्दर्न अफ्रीका में इनकी एक बहुत ही फेमस वॉर गेम है जिसका नाम है अफ्रीकन लॉयन। यहाँ पे आप देख पाओगे ये कटआउट है यूएस अफ्रीकन कमांड का। अफ्रीकन लॉयन में टोटल पार्टिसिपेशन होती है चार देशों की, अफ्रीका से मोरक्को, तुनिसिया, सेनेगाल और ऑफ कोर्स यूएस यहाँ पे पार्टिसिपेट करता है। ये देश कहाँ पे आपको मिलेंगे? यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है वर्ल्ड मैप और ये है हमारा प्यारा भारत। और अफ्रीका के नॉर्दर्न पार्ट में यहाँ पे आपको दिखेगा मोरक्को। यहाँ पे आप देख पाएंगे this is Morocco. Zoom in कर देता हूँ आपके लिए प्रॉपरली। मोरक्को यहाँ पे है, तुनिसिया आपको यहाँ पर मिलेगा, सेनेगाल आपको मिलेगा यहाँ पर। तो हाल ही में यूएस की फोर्सेस यहाँ पे आई। हालांकि इस एक्सरसाइज को लेकर भी एक कंट्रोवर्सी हो गई थी। कंट्रोवर्सी ये थी कि मोरक्को ने ये कह दिया कि ये युद्ध अभ्यास हुआ था वेस्टर्न सहारा में। वेस्टर्न सहारा आपको पता होगा एक ऐसा रीजन है जो मोरक्को क्लेम करता है कि इनका पार्ट है, मगर कई देश मोरक्को के यहाँ पर अगेंस्ट है और वो लोग कहते हैं कि नहीं, वेस्टर्न सहारा आपका पार्ट नहीं है, वेस्टर्न सहारा एक इंडिपेंडेंट देश है। तो मोरक्को ने यहाँ पर शरारत ये कर दी कि हालांकि यूएस की फोर्सेज आई थी मोरक्को में, इन्होंने स्टेटमेंट ये जारी कर दी कि जो युद्ध अभ्यास है ये हुआ है वेस्टर्न सहारा में। बाद में यूएसए को क्लैरिफाई करना पड़ा कि नहीं नहीं, हमने सिर्फ मोरक्को की जो प्रॉपर टेरिटरी है वहीं पर युद्ध अभ्यास किया है। तो खैर ये तो है पार्टिसिपेंट्स यहाँ पर। अब अफ्रीकन लॉयन वॉर गेम के दौरान, बाय द वे ये वॉर गेम्स अभी भी चल रहे हैं, ये खत्म होंगे 18 जून 2021 को। सो इन वॉर गेम्स के दौरान यूएस ने यहाँ पर यह कहा कि चलिए फोकस करते हैं s-400 पर। और यूएस ऐसा क्यों चाहेगा? देखो s-400 यूएस के लिए एक बहुत बड़ी सरदर्दी है, इससे russia का इन्फ्लुएंस काफ़ी हद तक बढ़ता है। उसके अलावा अमेरिका की जो वेपन सेल्स है ये भी काफ़ी हद तक कम हो रही है। फॉर एग्जाम्पल इतने सारे कस्टमर्स हैं आज के समय s-400 के, india, उसके अलावा टर्की है और अब तो अल्जीरिया, यहाँ पे आप अगर देखोगे मोरक्को के साथ देश है अल्जीरिया, ये भी सोच रहा है s-400 परचेज करने की। अब टर्की को यूएस रोक नहीं पाया, india को रोक नहीं पाया। कोशिश यहाँ पर यूएस की ये है कि अल्जीरिया को एक मैसेज सेंड किया जाए कि जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम आप परचेज करने की सोच रहे हैं उसका तोड़ हमारे पास है, it will be absolutely useless in a few years. तो इन वेरी सिंपल वर्ड्स आप कह सकते हैं ये यूएसए की एक स्ट्रेटेजिक वार्निंग है russia और चाइना को, और उसके अलावा एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी भी है अफ्रीका के लिए कि अफ्रीका में कोई देश s-400 ना परचेज कर ले। नाउ यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि अच्छा ठीक है, यूएसए यहाँ पर ये कह रहा है कि हमने s-400 को डिस्ट्रॉय कर दिया, मगर इनके पास s-400 आया कहाँ से? india के पास नहीं आया, यूएस के पास पहले से ही आ गया है और इन्होंने डिस्ट्रॉय भी कर दिया इसको। देखिए ऑब्वियस सी बात है, इनके पास फिजिकल फॉर्म में s-400 नहीं आया। इन्होंने ये जो पूरा युद्धाभ्यास है ये किया है सिमुलेटेड स्ट्राइक्स में। इसका मतलब ये है कि s-400 का जो डेटा है ये डाल दिया कंप्यूटर में और उसके बाद रियल मिसाइल्स, रियल जो इनके बॉम्ब्स हैं ये ग्राउंड पे डिस्ट्रॉय किए, उनकी जो तीव्रता है, उनकी जो स्ट्रेंथ है ये टेस्ट करी और फिर कैलकुलेशंस के हिसाब से यहाँ पर टेस्ट किया कि अगर फिजिकल फॉर्म में यहाँ पर s-400 होता तो क्या इसको ये डिस्ट्रॉय कर पाते हैं या नहीं। और बाय द वे मैं आपको ये बता दूं, कि सिमुलेटेड स्ट्राइक्स चाहे कंप्यूटर से होती हैं, इनको आप कम मत समझ लेना। यहाँ पर प्रॉपर डेटा सामने आता है और इंटरनेशनली अगर कोई देश वेरियस कंट्रीज़ के साथ ये वॉर गेम्स कर ले तो यहाँ पर आप कह सकते हैं धांधली के चांसेस बहुत कम है। आप ये नहीं कह सकते कि वो चुपचाप अपने कमरे में बैठ के एक रिजल्ट खुद ही प्रोड्यूस कर ले और दुनिया के सामने रख दे। ये इन्होंने बाकी कंट्रीज़ के सामने विद प्रूफ विद एविडेंस दिखाया है कि अगर s-400 हमारे सामने होता तो हम उसको आराम से कर देते डिस्ट्रॉय। नाउ अगला सवाल यहाँ पे आप पूछेंगे कि यूएसए ने यहाँ पर क्या इस्तेमाल किया है s-400 को डिस्ट्रॉय करने के लिए। देखो, अब यूएसए ने इंटरेस्टिंग बात यह है, ये बात रिवील नहीं करी इन्होंने, ये बात अपनी ड्रिल में, नोटिफिकेशन में कहीं भी अभी तक नहीं बताई कि s-400 को डिस्ट्रॉय करने के लिए कौन सा वेपन यहाँ पे इस्तेमाल किया गया। इससे पहले बाय द वे यूएसए ने अपने देश में जब ये सिमुलेटेड एक्सरसाइज करी थी तब इन्होंने ये कहा कि हमने एफ थर्टी फाइव से डिस्ट्रॉय कर दिया था s-400 को। अब उस वक्त लोगों ने ये बात मानी नहीं, क्योंकि अपने कंट्री में तो खैर कुछ भी आप डेटा बना लो, मगर जब इंटरनेशनल लेवल पे आप जाते हो then it become something else. तो यूएस ने यहाँ पर एफ थर्टी फाइव की बात नहीं करी, ये लोग एक्चुअली बता नहीं रहे कि इन्होंने यूज़ क्या किया है, मगर रशियन एक्सपर्ट्स यहाँ पे कैलकुलेशंस आप कह सकते हैं प्रेडिक्शंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि एक्चुअली में यूएस ने क्या यूज़ किया होगा। तो इनकी प्रेडिक्शन बता रही है कि दो ऑप्शन हो सकते हैं यूएस के पास। एक तो है H I M A R S weapon, ये है high mobility artillery rocket systems. अब मैं टू बी ऑनेस्ट सर खुजा रहा था कि लोग कैसे सोच सकते हैं कि एक आर्टिलरी सिस्टम से s-400 को डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, क्योंकि देखो एक artillery system by the way ये यूएस का है, ये है यहाँ पे H I M A R S, इसको यूएस ने बनाया था नाइनटीन नाइन्टीज़ में, आज तक इसको ये लोग इस्तेमाल करते तो हैं। और एक सिस्टम की कॉस्ट देखिए, मिसाइल वगैरह सब मिला के आप कह लीजिए मैक्सिमम मेंटेनेंस वगैरह सब आप अगर ऐड कर दो तो है बारह से लेकर तेरह मिलियन, बहुत ही ज़्यादा सस्ता है कंपेयर टू s-400। और इसकी रेंज क्या है, रेंज यूएस कहता है इसकी फोर हंड्रेड एंड एटी किलोमीटर्स। तो s-400 से जो इसकी रेंज है वो तो ठीक है ज़्यादा है, मगर दोनों का यूज़ कम्प्लीटली डिफरेंट है। और ये एज्यूम कर लेना कि s-400 के आसपास आपका दुश्मन आपको अलाउ करेगा कि आप एक आर्टिलरी डिप्लॉय कर दो, ये एक मूर्खता होगी, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है अगर russia, चाइना, india किसी भी कंट्री को पता लग गया कि जहां पर s-400 डिप्लॉयड है उसके लिटरली पाँच सौ किलोमीटर दूर आर्टिलरी इस टाइप की डिप्लॉयड हो रखी है, पहला काम तो वो लोग ये करेंगे कि कुछ भी करके आर्टिलरी को डिस्ट्रॉय कर देंगे या फिर s-400 को काफ़ी पीछे कर देंगे, उसको इतना इसके पास लाएंगे नहीं। तो इसके चांसेस काफ़ी कम लग रहे हैं। ज़रा चांसेस यहाँ पे लग रहे हैं H A R M S के। ये क्या है, देखो ये एक मिसाइल है, इसका नाम है A G M eighty eight high speed anti radiation missile. Anti radiation से ये मत समझ लेना कि यहाँ पे कोई न्यूक्लियर रेडिएशन की बात हो रही है, यहाँ पे ये लोग बात कर रहे हैं रेडार की वेव्स की। एंटी रेडिएशन मिसाइल क्या करता है, स्पेसिफिकली टारगेट करता है रेडार को।
S-400 में भी आपको पता होगा एक रेडार है ही, तो ये मिसाइल हो सकता है कि यूएस यूज़ करे s-400 के अगेंस्ट इसको डिस्ट्रॉय करने के लिए। ए जी एम एटी एट एक काफ़ी कॉमन मिसाइल है टू बी ऑनेस्ट, आज के समय बहुत सी कंट्रीज इसको यूज़ करती हैं। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये इसकी फोटो है और इसको आप लॉन्च कर सकते हो बहुत से एयरक्राफ्ट से, एफ सिक्सटीन, एफ एटीन, उसके अलावा इवन यूरो फाइटर टाइफून और एफ थर्टी फाइव, रफाल में ये फिट होता नहीं है, मगर बाकी सब जो एयरक्राफ्ट है वहाँ पे इसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं। क्या पाकिस्तान के पास ये मिसाइल है? क्योंकि एक टाइम पे यूएसए ने बहुत से मिसाइल एक्सपोर्ट किए थे ये, तो इसका आंसर है हाँ। ये india के लिए चिंता की बात हो सकती है कि अगर यूएस ऑफिशियली यहाँ पर ये क्लेम करता है वॉर गेम्स में कि हमने s-400 को डिस्ट्रॉय कर दिया, और इवन रशियंस अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे इसके बारे में लिखते हैं कि हाँ हमने भी इसको देखा है कि वॉर गेम्स में तो एटलीस्ट ये लोग कह रहे हैं कि इन्होंने s-400 की जो बैटरीज है इसको डिस्ट्रॉय कर दिया, उसमें अगर इन्होंने यूज़ किया है एंटी रेडिएशन मिसाइल, जिसके बारे में बाय द वे रशियंस खुद ही लिख रहे हैं। ये जो मैंने आपको मिसाइल के बारे में बताया है ये ऐसा नहीं है कि फ्रेंच एनालिस्ट या फिर इंग्लिश एनालिस्ट ये सब कह रहे हैं, रशियन एनालिस्ट ने खुद ही कहा है कि हो सकता है कि ये मिसाइल उन्होंने यहाँ पर यूज़ किया हो, तो ये मिसाइल एक्चुअली पाकिस्तान के पास भी है ना। ऑब्वियस सी बात है अगर इनके पास होगा भी तो लिमिटेड क्वांटिटी में होगा, मगर ये india के लिए एक चिंता की बात यह है कि पाकिस्तान के पास एफ सिक्सटीन भी है और ये एंटी रेडिएशन मिसाइल भी है जो यूएस के हिसाब से हो सकता है एक तोड़ s-400 का। ना यहाँ पे आप यही पूछ सकते हैं कि अच्छा एंटी रेडिएशन मिसाइल क्या भारत के पास भी इस टाइप का मिसाइल है? तो इसका आंसर है हाँ, एक डेवलपमेंट में मिसाइल चल रहा है, इसका नाम है रुद्रम वन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये है india का anti radiation missile. So overall देखिए ये आपकी समझ पर डिपेंड करता है कि यहाँ पे यूएस के जो क्लेम्स हैं उनको आप किस तरीके से एक्सेप्ट करते हैं, किस तरीके से इंटरप्रेट करते हैं। मगर जेन्युइनली क्या यूएसए ने तोड़ निकाल लिया है s-400 का, ये तो देखिए समय ही बताएगा, only time will tell. And finally यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि आज रात को 12 बजे खत्म हो जाएगा Unacademy का स्पेशल कॉम्बो ऑफर। ये कॉम्बो ऑफर आपको अलाउ करता है कि आप प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल तीनों की तैयारी कर सकते हैं विद अ सिंगल परचेज। दोनों कोर्सेज को अगर आप परचेज करोगे अलग-अलग तो आपको बहुत पे करना होगा यहाँ पर, मगर कॉम्बो ऑफर में ऑलरेडी आपके पैसे बचते हैं। और बाय द वे अगर आप परचेज करना चाहते हैं ये ऑफर तो कमेंट सेक्शन में जाना, पिन्ड कमेंट में यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस पर क्लिक कर लेना और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं ये कॉम्बो ऑफर। जो 12 मंथ का कोर्स है ये पर मंथ आपको पड़ेगा six thousand three hundred and seventy five rupees का, मगर इस पे ऑलरेडी डिस्काउंट लग चुका है। इस पे एडिशनल डिस्काउंट भी लगेगा अगर आप यूज़ करते हैं यहाँ पे promo code PD10 and the prices will fall. So use the promo code PD10 and save money. By the way ये जो अभी ऑफर है इसमें आपको 20 यूपीएससी की बुक्स भी मिलेंगी और जो ओवरऑल आपका कोर्स है ये सिर्फ 12 महीने नहीं 2022 के मेंस तक भी वैलिड रहेगा। So it is a great offer अगर आप लाइफ में प्रॉपरली एक बार चाहते हैं कि यूपीएससी की आप तैयारी करें, so you can purchase it. तो ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.